छः हज़ार रुपये लेकर हमने ट्रेडिंग स्टार्ट किया ना हमारे इस ट्रेडिंग जर्नी पे कौन से दिन में कोई प्रॉफिट होता है कौन से दिन में कोई लॉस होता है मेरे ट्रेडिंग के पीछे क्या लॉजिक रहता है, हर एक चीज़ के बारे में आप लोगों को बताते हैं। इस छः हज़ार रुपये को मैं जो है छः लाख तक लेकर जाने वाला हूँ। एंड ये हमारा इस ट्रेडिंग जर्नी का एपिसोड नंबर है 83। सो आज के दिन हम लोगों ने कैसे किया प्रॉफिट किया लॉस किया, हर एक चीज़ के बारे में आप लोग बताते हैं। बट उससे पहले आप सभी भाइयों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ यार अपने ओर से छोटा सा लाइक कर दीजिएगा। एंड कोई भी भाई अगर चैनल पर नए हो, आपको मेरा ट्रेडिंग जर्नी ट्रेडिंग सीरीज पसंद आ रहा है देना आप लोग चाहो तो डेफिनेटली सब्सक्राइब भी कर सकते हो। वैसे ये टोटली आपका पर्सनल चॉइस है। ओके, तो हम लोग अगर लास्ट डे की बात करें तो लास्ट डे मीन्स मैंने चौदह तारीख को कोई भी ट्रेड नहीं किया था। तेरह तारीख को हमने एक छोटा सा लॉस किया था। उसके बाद मेरा कैपिटल बना था आठ हज़ार एक सौ पचास रुपये। तो यही आठ हज़ार एक सौ पचास रुपये लेके आज हम लोग ट्रेड करने वाले थे। लास्ट डे भी हम एक बहुत बढ़िया जगह पे थे, हालांकि लास्ट डे का फालतू का बातें करके कोई फ़ायदा नहीं है। उस दिन मेरे साथ थोड़ा सा एक गलत सीन हो गया था, मेरे अकाउंट में कैपिटल था ही नहीं और मैंने एक प्लान बनाया था थ्री पी एम के आसपास एंट्री करने का। तो वो वाला प्लान मैंने पहले ध्यान नहीं दिया था कि मेरे अकाउंट में कैपिटल है ही नहीं, तो मैं उस वजह से वो वाला ट्रेड जो है मिस किया। एंड उसके बाद उस दिन और मैंने कोई भी ट्रेड नहीं किया। तो इस वजह से लास्ट डे मतलब लास्ट ट्रेडिंग डे मतलब लास्ट फ्राइडे के दिन हम लोगों ने कोई भी वीडियो नहीं डाला था क्योंकि उस दिन मैं ट्रेड ही नहीं कर पाया था। ओके, एंड उसके बाद आज हम लोग आ जाते हैं आज के दिन पे, ठीक है। तो वन आवर के टाइम फ्रेम पे अगर हम लोग नोटिस करेंगे तो वन आवर के टाइम फ्रेम पे एक चीज़ हम लोग देख सकते हैं, मार्केट में एक अच्छा खासा जो है सपोर्ट वाले जगह पे है, मतलब इक्कीस हज़ार नौ सौ पचास वाला जो जोन है इसके नीचे अगर मार्केट चला जाता है तो एक डाउनफॉल इजीली हम लोगों को देखने को मिल सकता है। बट इस जगह से सपोर्ट लेकर मार्केट फिलहाल थोड़ा सा ऊपर है। तो यहाँ पे भी एक और ट्रेड लाइन हम लोगों को जो है इस जगह पे देखने को मिल जाता है, जिस जगह से मार्केट पहले कई बार सपोर्ट लिया था, लिया है। इससे पहले कई बार मार्केट इसी जगह से, इसी सेम जगह से मार्केट ने सपोर्ट लिया है। तो देखो मैं वन आवर के टाइम फ्रेम पे ये चार्ट जो है व्यू कर रहा हूँ, तो इसके लिए पहले मैं चलता हूँ फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पे, क्योंकि मैं ट्रेड लेने के लिए फाइव मिनट का टाइम फ्रेम ही यूज़ करता हूँ, तो इसी वजह से ज़्यादा हम लोगों का एक्यूरेट होगा। ओके, तो यहाँ पे अगर हम लोग नोटिस करेंगे फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पे, जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया, नीचे देखो आ, एक सेकेंड, इसमें पता नहीं चार्ट का क्या ग्लिच है, ये हट जाता है बार बार ही। नौ सौ पचास वाला ये वाला एक जोन है जहाँ पे मार्केट सपोर्ट ले रहा है। ओके, वन आवर के हिसाब से जो मेरे चार्ट पे ड्रॉ था। एंड दूसरा जोन है हम लोग पकड़ सकते हैं ऑलमोस्ट इस जगह पे, इस जगह से भी मार्केट कई बार ऊपर गया है, कई बार इस जगह से सपोर्ट लिया है पहले, आप लोग देख सकते हो। ये देखिए अगर नोटिस करेंगे एक बार गया, दूसरी बार गया, थर्ड टाइम गया है, फोर्थ टाइम गया है, देख रहे हो कई बार ब्रेक भी किया है हालांकि, लेकिन इस जगह को ऑलमोस्ट एक अच्छा खासा जो है वैलिडिटी दिया है मार्केट ने, ठीक है। ऐसा नहीं है कि इस जगह का कोई भी वैल्यू नहीं है, ओके, ऐसा कुछ भी सीन नहीं है, ठीक है। तो इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए देखो स्टार्टिंग में मार्केट पहले ओपन हुआ एंड मार्केट ओपन होने के बाद नौ पंद्रह पे नौ पंद्रह पे मार्केट ओपन हुआ। ओपन होने के बाद एक अच्छा ग्रीन कैंडल बनाया, दो तीन ग्रीन कैंडल बनाया, then एक सीधा रेड कैंडल में सबका ऐसे लीड किया एंड उसके बाद नीचे से सपोर्ट लिया। जिस चीज़ को मैं बता रहा था कि इस जगह से मार्केट ने सपोर्ट लिया, यहाँ से मार्केट सपोर्ट लेके ऊपर गया, अगेन मार्केट इस जगह पे सपोर्ट लिया, सपोर्ट लेके अगेन ऊपर गया एंड ये ऊपर वाले जगह पे एक अच्छा खासा मूव भी जो है मार्केट ने दिया।
हालांकि नीचे से मार्केट बार बार ही सपोर्ट तो ले रहा था, तो मैं इस जगह पे एंट्री कर सकता था, लेकिन इस जगह पे मुझे खास उतना कुछ कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा था, तो इस वजह से मैंने एंट्री नहीं किया, मैंने थोड़ा सा वेट किया। ओके, एंड वेट करने के बाद मेरा ट्रेड जो बना वो बना ऑलमोस्ट 3 पीएम के पहले। 3 पीएम के पहले मेरा व्यू देखो, मेरा व्यू बहुत क्लियर था। मेरा व्यू क्या था कि 22,100 पे मैं देखो, आप सभी को एक चीज़ तो मैं पहले भी बता चुका हूँ कि मैं जो भी ट्रेड लेता हूँ ज़्यादातर ट्रेड्स जो है मैं ऑप्शन चेन के थ्रू ही, मतलब ऑप्शन चेन देखता हूँ, ऑप्शन का ऑप्शन चेन डाटा देखता हूँ और उसके ऊपर डिपेंड करके मैं ट्रेड्स जो है इनिशिएट करता हूँ अपना। ओके, तो उसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए मैंने एक चीज़ नोटिस किया मार्केट में कि 22,100 पे 100 से मार्केट नीचे आ सकता है, यहाँ पे हेवी कॉल राइटिंग हो रखा है। तो इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए मेरा व्यू बिल्कुल भी क्लियर था कि 22,100 से मार्केट नीचे आएगा, ये चीज़ मैं एकदम क्लियर था। इस जगह पे मैं एंट्री करने वाला था, लेकिन ये वाला कैंडल जो है ना 22,100 को टच भी नहीं किया, तो इस वजह से मैंने इस जगह पे अपना एंट्री नहीं बना पाया। हालांकि इसमें एंट्री बनाता तो थोड़ा बहुत मुझे प्रॉफिट मिल जाता, लेकिन इसमें मैं इसी वजह से नहीं कर पाया। 14:20 के आसपास आप लोग देख सकते हो मार्केट की इस जगह से सीधा मार्केट ऊपर जा रहा है, मतलब ये 22,100 वाला लेवल जो है इसको क्रॉस किया था। तो यहाँ पे जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया, मेरा क्लियर व्यू था कि मार्केट यहाँ से नीचे आएगा, तो इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए मैंने अपना फर्स्ट एंट्री बनाया इस जगह पे, ठीक है। फर्स्ट एंट्री क्या बनाया, फर्स्ट एंट्री बनाया एकदम एग्जैक्ट इस जगह के टॉप पे लेने का मैं कोशिश कर रहा था, लेकिन टॉप पे नहीं हो पाया, थोड़ा सा नीचे। अगर मैं इस जगह को थोड़ा सा जूम करूँ ना तो मैं आप लोगों को ज़्यादा अच्छे से बता सकता हूँ। तो ऑलमोस्ट मैंने एंट्री अपनी बनाई थी इस जगह पे। तो मैं पुट का दिखा देता हूँ, मैंने जो स्ट्राइक प्राइस चूज़ किया था वो था 22,100 का, एट द मनी था। एट द मनी पे मैंने ये वाला जो रेड कैंडल देख सकते हो, चौदह बीस वाला कैंडल, वही सेम कैंडल, ये जो ग्रीन कैंडल है वही सेम कैंडल, चौदह बीस वाला कैंडल के एकदम नीचे मेरा एंट्री करने का इरादा था, लेकिन एग्जैक्टली नहीं हो पाया। मैं पहले अपने ऑर्डर बुक आप लोगों को दिखा देता हूँ। देखिए मैंने पहला एंट्री बनाया था 110 पे, प्रीमियम था 110 पे, थोड़ा सा ऊपर मुझे प्रीमियम मिला और इसका टाइम दिखा दो आप लोगों को, देख सकते हो चौदह ट्वेंटी थ्री पे, ठीक है। तो चौदह ट्वेंटी थ्री पे मैंने एंट्री बनाई अपनी इस जगह पे, 110 हो गया था मेरा एंट्री करते करते ना, इसका इसके अंदर एंट्री करते करते 110 हो गया था। तो इस जगह पे ऑलमोस्ट एंट्री हुआ। एंड आप सभी लोगों को पता होगा, जो लोग मेरे पुराने व्यूअर्स हो कि मेरा डेली का एसएल लेने का टारगेट रहता है ओनली ऑन थ्री पॉइंट का, मैं उससे बड़ा एसएल रखता ही नहीं हूँ, बहुत रेयर उससे बड़ा एसएल रखता हूँ, but most of the time मैं तीन पॉइंट का ही एसएल रखता हूँ। एंड <clears throat> मेरा प्रॉफिट लेने का टारगेट भी रहता है 300, 300 प्रॉफिट हो जाए तो उसके ऊपर मैं कोई भी और ट्रेड नहीं करता हूँ, ये बिल्कुल क्लियर कट मेरा टारगेट्स रहता है। लेकिन आज क्या हुआ, पहले मैंने इस जगह पे ट्रेड लिया एंड उसके बाद अगले कैंडल में मेरा एसएल हिट हो गया। मैंने 110 पे एंट्री बनाया था तो जाहिर सी बात है मेरा एसएल रहेगा 107 पे, आप लोग देख सकते हो 107 पे मेरा एसएल भी था, वो एसएल मेरा हिट हो गया, ठीक है। मेरा 150 का लॉस हो गया। लेकिन मेरा यहाँ से व्यू जो है बिल्कुल भी स्ट्रांग था कि मार्केट इस जगह से नीचे जाएगा, तो इसी वजह से मैंने एक और अपना एंट्री बनाया अगले ही पल, देख सकते हो चौदह पच्चीस पे, मतलब एक एग्जैक्टली अगले कैंडल पे, ठीक है। अगले कैंडल पे मैंने एंट्री बनाई 105 पे, मतलब ऑलमोस्ट देखोगे तो मैंने अपनी एंट्री, नेक्स्ट एंट्री जो बनाई थी वो थी 105 पे, 105 पे एग्जैक्ट 105 पे मैंने एंट्री बनाई। एसएल था मेरा 102 पे, 102 पे, हाँ एग्जैक्टली 102 पे मेरा एसएल था। तो इस वाले कैंडल में क्या हुआ कि मार्केट थोड़ा सा नीचे आया लेकिन मेरा एसएल हिट नहीं किया, तो मैं थोड़ा सा डर गया था। तो इसके बाद जैसे मार्केट थोड़ा बहुत ऊपर गया 107-8 तक मुझे इजीली मिल रहा था, 107-8 तक इजीली मिल रहा था। तो मैंने सोचा कि मेरा ऑलरेडी डेली का <clears throat> जो लॉस लेने का टारगेट है वो ऑलरेडी हिट हो चुका है, मैं ऑलरेडी अपना रूल्स को ब्रेक कर रहा हूँ। तो इसी वजह से मैंने क्या किया, थोड़ा सा सेफ गेम खेलने का कोशिश किया एंड मैंने अपना एसएल को कॉस्ट टू कॉस्ट ट्रेल कर दिया ताकि मेरा कुछ भी लॉस ना हो। तो इसी कॉस्ट टू कॉस्ट की वजह से हालांकि इसके बाद मार्केट थोड़ा सा नीचे आया लेकिन मेरा लॉस नहीं हुआ। ये वाला ट्रेड मैंने कॉस्ट टू कॉस्ट एग्जिट किया, आप लोग ऑर्डर बुक में देख सकते हो। ये देखिए 105 पे एंट्री, 105 पे एग्जिट, ठीक है। नेक्स्ट ट्रेड, नेक्स्ट ट्रेड मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट ट्रेड था एंड इस ट्रेड का आ, मतलब क्या ही बोलूँ मैं, पिछले जो दो ट्रेड में थोड़ा सा एंट्री मेरा गलत हो जा रहा था तो इस वजह से मेरा कॉन्फिडेंस लेवल जो था वो डाउन हो गया। अदरवाइज इस ट्रेड में पोटेंशियल था कि ये ट्रेड मुझे एक अच्छा खासा प्रॉफिट दे सके, लेकिन मैं वो प्रॉफिट को नहीं ले पाया। कैसे नहीं ले पाया वो मैं आप लोगों को बताता हूँ। देखिए इस ट्रेड में एंट्री आप लोग देख सकते हो 1433 पे मैंने एंट्री बनाई। 1433 मतलब ऑलमोस्ट इस वाले कैंडल पे, ये वाला जो ग्रीन कैंडल है इस ग्रीन कैंडल पे मैंने अपनी एंट्री बनाई और मैंने अपनी एंट्री बनाई 102 पे, 102 पे मैंने अपनी एंट्री बनाई। तो <clears throat> अगर मैं मार्क करूँ ना तो आप लोग देख सकते हो 102 मीन्स यहाँ पे इस जगह पे एग्जैक्टली मेरा एंट्री था, इस कैंडल के इस जगह पे एग्जैक्टली मेरा एंट्री था। एसएल मैं थोड़ा सा बड़ा रखा था, एसएल रखा था लास्ट वाले ये जो रेड कैंडल है इसके पीछे, इसके नीचे एक्चुअली, मतलब 97 का मैंने एसएल रखा था, 5 पॉइंट का एसएल रखा था। जहाँ पे मैं डेली का 150 लॉस लेने वाला बंदा हूँ वहाँ पे मैं 5 पॉइंट का एसएल, मतलब ऑलरेडी मैं 150 का लॉस कर चुका हूँ, उसके बाद मैं 250 मार्केट को देने के लिए रेडी था। ये चीज़ मुझे कहीं ना कहीं अंदर से मेरा कॉन्फिडेंस लेवल जो था ना, ट्रेड तो मैंने ले लिया था भैया, ट्रेड लेने के बाद मेरा कॉन्फिडेंस जो लेवल था उसको मैंने उस लेवल को बहुत ज़्यादा गिरा दिया इस चीज़ ने कि भाई तुम्हारा 150 लॉस लेने का लिमिट है, तुम ऑलरेडी लॉस ले चुके हो एंड उसके बाद अगेन 250 का लेने जा रहे हो, ये क्या है। तो इसी वजह से मैं थोड़ा सा अंदर से डर गया एंड इसी डर की वजह से क्या हुआ कि कैंडल थोड़ा सा नीचे था, जैसे कैंडल थोड़ा सा अप मूव दिया, एक अप मूव मिला मुझे, मैंने क्या किया एसएल को अपना कॉस्ट टू कॉस्ट ट्रेल कर दिया। 102 पे मैंने अपने एसएल को ट्रेल कर दिया। 102 पे एसएल को ट्रेल करने के बाद क्या हुआ, मार्केट यहाँ से थोड़ा सा ऊपर तो गया, 108 तक गया, 102 से 102 से 108 मतलब 6 पॉइंट, मुझे छः पॉइंट मतलब तीन सौ रुपये ऑलमोस्ट मिल रहा था, लेकिन मुझे वो तीन सौ रुपये चाहिए नहीं थे क्योंकि मेरा 150 का एसएल भी है, तो मुझे मेरा टारगेट था 111 तक का, 111 तक मैं बुक करना चाहता था। तो इसी वजह से मेरा एस एस एल को जो मैं कॉस्ट टू कॉस्ट कर दिया था, ये अगला कैंडल जो थोड़ा सा नीचे आया तो वो मेरा एस एल को हिट कर गया, मतलब कॉस्ट टू कॉस्ट ही हिट हुआ, कोई भी मेरा एक्स्ट्रा लॉस नहीं हुआ। लेकिन इस ट्रेड में, इस ट्रेड को अगर मैं सेम जो मैंने पहले एस एल डाला था उसी के साथ मैं होल्ड करता ना, तो आप लोग देख सकते हो थ्री पी एम के बाद क्या मस्त मुझे जो है टारगेट मिलता, लेकिन नहीं कर पाया एकदम। मतलब ये ट्रेड पता है कैसा था, एकदम हाथ के ऊपर किसी ने पैसा रख दिया, बस उसको बंद नहीं कर पाया मैं सही टाइम पे, पैसा हवा में उड़ गया, ऐसा सीन हो गया मेरे साथ लिटरली। तो बस आज का मेरा ट्रेड्स तो यही था। और मेरा टोटल लॉस जो है, जैसा कि मैंने आप लोगों को ऑर्डर बुक में भी दिखा, ऑर्डर बुक में आप बुक में भी आप लोग देख सकते हो, ये वाला मैंने 102 में खरीदा था, 102 में ही बेचा, ठीक है, ऑलमोस्ट कॉस्ट टू कॉस्ट। ये ट्रेड भी मेरा ऑलमोस्ट कॉस्ट टू कॉस्ट गया है। तो यहाँ पे खाली तीन पॉइंट का मेरा एसएल लगा। टोटल मेरा आज का लॉस आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हो, ये मेरा टोटल आज का लॉस है। एंड एक और चीज़ आप लोगों को बता दूँ कि मैंने आज टोटल तीन ट्रेड किया। अगर यही ट्रेड करने के लिए मैं यूज़ करता हूँ एम स्टॉक, अगर एम स्टॉक छोड़ के मैं जीरोधा या धन यूज़ करता तो मेरा लॉस पता है क्या होता, 150 के साथ और 150 रुपीज़ मेरा लॉस होता, क्योंकि 150 रुपीज़ और तो ब्रोकरेज लग जाता है, एक एक ट्रेड का पचास रुपये तो ब्रोकरेज लगता है। तो इसी वजह से मैं एम स्टॉक यूज़ करता हूँ। आप लोगों में से भी कोई भाई अगर ब्रोकरेज बचाना चाहते हो, ब्रोकरेज से परेशान हो, ऐसे डेली का दो सौ तीन सौ रुपये ब्रोकरेज देने से बचना चाहते हो तो डेफिनेटली एम स्टॉक पे अकाउंट बना सकते हो। डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को एम स्टॉक का लिंक मिल जाएगा, ठीक है। और मैं आगे मिलता हूँ फ्रेश न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए स्टार्ट एंड बाय बाय।